नमस्कार, मैं हूं दीपिका ध्रुव, आप देख रहे हैं RJ News. रायपुर के रेलवे स्टेशन पर मंगलवार रात बड़ा बखेड़ा खड़ा हो गया। कुछ RPF के जवान एक युवक को बुरी तरह से पीटते नजर आए। स्टेशन पर मौजूद यात्री भी यह देखकर घबरा गए। हाथों में बंदूक लिए RPF के जवानों का गुस्सा, पिटाई की कुछ तस्वीरें लोगों ने मोबाइल पर कैद कर ली। हंगामे में कुछ देर बाद पता चला कि जिस युवक को RPF के जवान ने पूरी तरह से पीट रहे थे वह रेलवे स्टेशन का वेंडर था। पानी की बोतल और बिस्किट बेचने का काम अंकुश भदौरिया नाम के इस युवक को RPF के जवानों ने पीटा। अंकुश का दावा है कि फ्री की पानी का बोतल मांगते पर RPF के जवानों को इनकार कर दिया। बस यही बात वर्दी के रौब को पसंद नहीं आई। जवानों ने लात घुसा अंकुश की पिटाई कर दी। जवानों के पास मौजूद AK-47 rifle का बट अंकुश के माथे पर दे मारा। फोर्स के वजनी बूटों से अंकुश को इतना मारा गया कि उसके नाक और मुंह से खून बहने लगे। दूसरी तरफ जवान अंकुश पर हथियार छीनने की कोशिश का आरोप लगाने लगे। उन्होंने कहा कि अंकुश के साथ छीना झपटी की, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। दूसरे स्थानीय वेंडर कहने लगे कि वह सब कुछ शुरुआत से ही देख रहे थे। अंकुश के सारा झगड़ा मुफ्त की पानी का बोतल को लेकर ही था। जवानों ने अंकुश पर चोरी का आरोप भी लगाया। अंकुश के साथियों ने बताया कि वह सर्टिफाइड वेंडर है, स्टेशन में चोरी क्यों करेगा। अंकुश को जब पीटता देख बाकी के वेंडर बीच बचाव करने आए तो RPF के जवानों ने उन्हें भी पीटने की धमकी दी। कुछ देर बाद अपने साथ जबरन अंकुश को बाहर लेकर गए। जब पीछे पीछे दूसरे वेंडर भागते हुए बाहर आए तो देखा कि एक ई रिक्शे के पास अंकुश अंकुश गिरा हुआ है और उसी ई रिक्शे में बैठकर RPF के जवान कहीं चले गए। अंकुश को उठाकर साथ ही RPF के थाने पहुंचे। यहां शिकायत देनी चाहिए, मगर RPF के अफसर आधी रात तक अंकुश और उसके साथियों का रिपोर्ट दर्ज नहीं करने उसके साथियों का रिपोर्ट दर्ज कराने की बात पर टालते रहे। कुछ देर बाद मारपीट के आरोपी जवानों से भी संपर्क हुआ, उन्हें भी जांच के लिए बुलाया गया। रात के डेढ़ बजे तक इस मामले में कोई केस दर्ज नहीं हुआ। RPF के अफसरों को भी जानकारी दी गई। अब अधिकारी इस मामले में जांच की बात कह रहे हैं। जिस वक्त स्टेशन में यह मारपीट की घटना हुई, रायगढ़ से गोंदिया जाने वाली ट्रेन आई हुई थी। इस ट्रेन में दुर्ग से यह जवान रायपुर स्टेशन पर उतरे और वेंडर के साथ हाथ मारा पीटी की। मारपीट करने वाले जवानों में एक का नाम मुकेश और दूसरे का नाम अवनीश बताया जा रहा है। इसी के साथ बने रहिए RJ News के साथ।